हेलो एवरीवन, आप सभी का फिर से स्वागत है। ये घटना चक्र हिस्ट्री का डिस्कशन है। हम लोग आधुनिक भारतीय इतिहास को DISCUSS करें, जिसमें आज का टॉपिक है pakistan की मांग। सबसे पहले इस टॉपिक को DISCUSS करेंगे, इसके बाद इस पर आधारित जितने भी प्रश्न पूछे गए उन सभी प्रश्नों को एनालिसिस करेंगे। देखिए, डिस्कशन को स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं कि इसका पीडीएफ अवेलेबल है। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो Telegram channel, Telegram quiz group या चैनल के कम्युनिटी बॉक्स में जाइए, वहां पर इसके रिगार्डिंग में इंफॉर्मेशन को अपडेट कर दिया गया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, मुस्लिमों के लिए एक पृथक देश की प्रथम बार एक निश्चित अभिव्यक्ति 1930 के मुस्लिम लीग के इलाहाबाद अधिवेशन के इकबाल के अध्यक्षीय भाषण में हुई थी। याद रखिएगा। कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय के एक छात्र जिनका नाम था चौधरी रहमत अली, चौधरी रहमत अली, इन्होंने 1933 में pakistan शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग now or never are we to live or perish for ever नाम से वितरित अपने पैम्पलेट में किया था। यानी pakistan शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया था? चौधरी रहमत अली ने 1933 में। देखिए, ब्रिटिश भारत की पांच उत्तरी राजनीतिक इकाइयों के नामों के अंग्रेजी प्रथमाक्षरों को मिलाकर यह नाम बनाया गया था। जो ये इकाइयां थी, पंजाब था, North West Frontier Province, Kashmir, Sindh और बलूचिस्तान। 22 से 24 मार्च 1940 को मुस्लिम लीग का अधिवेशन लाहौर में हुआ। इसकी अध्यक्षता मोहम्मद अली जिन्ना ने की। इस अधिवेशन में भारत से अलग एक मुस्लिम राष्ट्र pakistan की जो है मांग की गई, pakistan की। जिन्ना ने अधिवेशन में भाषण देते हुए कहा था कि वे एक अलग मुस्लिम राष्ट्र के अतिरिक्त और कुछ स्वीकार नहीं करेंगे। सरोजनी नायडू ने मोहम्मद अली जिन्ना को हिंदू मुस्लिम एकता का दूत कहा था। देश के प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू ने अपनी पुस्तक डिस्कवरी ऑफ इंडिया के पृष्ठ संख्या 352 पर उल्लेख किया है कि मोहम्मद इकबाल ने उनसे मुलाकात के दौरान कहा था कि आप एक राष्ट्रभक्त हैं, नेहरू एक राष्ट्रभक्त हैं, जबकि जिन्ना एक राजनीतिज्ञ है। मार्च 1940 में लाहौर में आयोजित मुस्लिम लीग के वार्षिक अधिवेशन में जिन्ना के द्विराष्ट्र सिद्धांत को मान्यता दी गई थी। इससे संबंधित प्रस्ताव का प्रारूप सिकंदर हयात खान ने जो है तैयार किया था। उसे फजलुल हक ने 23 मार्च 1940 को प्रस्तुत किया था और इसी तिथि की स्मृति में 23 मार्च 1943 को मुस्लिम लीग के द्वारा pakistan दिवस मनाया गया। पहला प्रश्न है, भारतीय मुसलमानों के पृथक राज्य के लिए pakistan शब्द का प्रयोग सबसे पहले इनमें से किसने किया? भारतीय मुसलमानों के पृथक राज्य के लिए pakistan शब्द का प्रयोग सबसे पहले निम्न में से किसने किया?
तो सर मोहम्मद इकबाल यानी ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। भारतीय मुसलमानों के लिए पृथक राज पाकिस्तान शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय के छात्र रहमत अली ने अपने पत्र जिसका शीर्षक था नाउ आर नेवर में प्रस्तुत किया था। सेकंड प्रश्न है, मुसलमानों के लिए पृथक राष्ट्र का विचार दिया था किसने? मुसलमानों के लिए पृथक राष्ट्र का विचार किसने दिया था? तो सही जवाब हो जाएगा अगर बात करें तो देखिए फटाफट बताइए इसका सही जवाब क्या होगा। इसका सही जवाब हो जाएगा सर मोहम्मद इकबाल। सर मोहम्मद इकबाल ने। कवि और राजनैतिक चिंतक, कवि और राजनैतिक चिंतक मोहम्मद इकबाल को मुसलमानों के लिए पृथक राष्ट्र के विचार का प्रवर्तक माना जाता है। सर्व इस्लाम की भावना से प्रेरित होकर इकबाल ने 1930 के अखिल भारतीय मुस्लिम लीग के इलाहाबाद अधिवेशन में कहा था, यदि यह सिद्धांत स्वीकार कर लिया जाता है कि भारतीय मुसलमान को अपने देश में अपनी संस्कृति और परंपराओं के पूर्ण और स्वतंत्र विकास का अधिकार है, तो मेरी यह इच्छा होगी कि पंजाब, उत्तर पश्चिमी सीमा प्रांत, सिंध और बलूचिस्तान को मिलाकर एक पृथक राज्य बना दिया जाए। ब्रिटिश साम्राज्य के अंदर या बाहर एक उत्तर पश्चिमी भारतीय मुस्लिम राज्य का गठन मुझे कम से कम जो है उत्तर पश्चिमी भारत में मुसलमानों का अंतिम लक्ष्य प्रतीत होता है। थर्ड नंबर है, निम्नलिखित में से किसने सर्वप्रथम भारत में एक पृथक मुस्लिम राज्य का प्रस्ताव रखा था? किसने सर्वप्रथम भारत में एक पृथक मुस्लिम राज्य का प्रस्ताव रखा था? सही जवाब हो जाएगा मोहम्मद इकबाल यानी डी ऑप्शन। 1930 में मुस्लिम लीग के इलाहाबाद अधिवेशन में अध्यक्षीय भाषण में मोहम्मद इकबाल ने सर्वप्रथम एक पृथक मुस्लिम राज्य का प्रस्ताव रखा था। प्रश्न संख्या फोर है, पाकिस्तान के अलग राज्य आंदोलन का नेतृत्व किसने किया? पाकिस्तान के अलग राज्य आंदोलन का नेतृत्व किसने किया? याद रखिएगा मोहम्मद अली जीना ने, यानी डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। देखिए अगर बात करें तो 22 से 24 मार्च 1940 को मुस्लिम लीग का अधिवेशन लाहौर में हुआ। इसकी अध्यक्षता मोहम्मद अली जीना ने की। इस अधिवेशन में भारत से अलग एक मुस्लिम राष्ट्र पाकिस्तान की मांग की गई। जीना ने अधिवेशन में भाषण देते हुए कहा था कि वे एक अलग मुस्लिम राष्ट्र मुस्लिम राष्ट्र के अतिरिक्त और कुछ स्वीकार नहीं करेंगे। फाइव नंबर है, निम्नलिखित में से किसने मोहम्मद अली जीना को हिंदू मुस्लिम एकता का दूत कहा था? निम्नलिखित में से किसने मोहम्मद अली जीना को हिंदू मुस्लिम एकता का दूत कहा था?
याद रखिएगा सरोजनी नायडू, ऑप्शन ए। 1919 में पार्लियामेंट सेलेक्ट कमेटी के सामने जब जीना गवाही दे रहे थे तो उनसे पूछा गया कि क्या आप सचमुच भारतीय राष्ट्रवादी की हैसियत से बोल रहे हैं? इसके उत्तर में उन्होंने दृढ़ता से कहा था, हाँ मैं भारतीय राष्ट्रवादी की हैसियत से बोल रहा हूं। उसके बाद मेजर आक्शबी, याद रखिएगा, उसके बाद मेजर आकर आकसरवी गोर ने पूछा कि आप राजनीतिक जीवन में मुसलमान और हिंदू के बीच में भेदभाव को जल्दी से जल्दी दूर कर देना चाहते हैं। इसके उत्तर में जीना ने कहा था, हाँ मुझे सबसे ज्यादा खुशी होगी जब वह दिन आएगा। इन्हीं राष्ट्रवादी विचारों और मुस्लिम लीग और कॉन्फ्रेंस सॉरी कांग्रेस के बीच समझौता कराने में मोहम्मद अली जीना की महत्वपूर्ण भूमिका के कारण सरोजिनी नायडू ने उन्हें हिंदू मुस्लिम एकता का दूत कहा था। सिक्स नंबर है आ, कथन, नेहरू एक राष्ट्रभक्त हैं जबकि जीना एक राजनीतिज्ञ हैं, व्यक्त किया गया था। किसके द्वारा यह बात कही गई थी? नेहरू एक राष्ट्रभक्त हैं जबकि जीना एक राजनीतिज्ञ हैं, यह कथन किसके द्वारा कहा गया था? तो याद रखिएगा सर मोहम्मद इकबाल के द्वारा, सी ऑप्शन। देश के प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू ने अपनी पुस्तक डिस्कवरी ऑफ इंडिया के पृष्ठ संख्या तीन सौ बावन पर उल्लेख किया है कि मोहम्मद इकबाल ने उनसे मुलाकात के दौरान कहा था कि आप जो है यानी नेहरू जो है एक राष्ट्रभक्त हैं जबकि जीना एक राजनीतिज्ञ हैं। सेवन नंबर है, निम्नलिखित में से कौन एक कथन मोहम्मद अली जीना के विषय में सही नहीं है? कौन सा एक कथन मोहम्मद अली जीना के विषय में सही नहीं है? तो देखिए मोहम्मद अली जीना के विषय में जो सही नहीं है कि दिया गया है कि वे सदैव डायरी रखते थे, यह कथन इनके संदर्भ में सही नहीं है। जीना द्विराष्ट्र सिद्धांत के समर्थक थे। 23 मार्च 1940 को मुस्लिम लीग के लाहौर अधिवेशन की अध्यक्षता करते हुए मुहम्मद अली जीना ने भारत से अलग मुस्लिम राष्ट्र पाकिस्तान की मांग की। पाकिस्तान प्रस्ताव की रूपरेखा तैयार करने में सर सिकंदर हयात खां, फजलुल हक और खलीक कुजमा का काफी हाथ था। मुहम्मद अली जीना असहयोग आंदोलन से सहमत नहीं थे, उन्होंने इसमें भाग नहीं लिया था। एट नंबर है, मुस्लिमों के लिए एक पृथक देश की प्रथम बार एक निश्चित अभिव्यक्ति कहाँ हुई थी? मुस्लिमों के लिए एक पृथक देश की प्रथम बार एक निश्चित अभिव्यक्ति कहाँ हुई थी? तो सही जवाब है 1930 के मुस्लिम लीग के इलाहाबाद अधिवेशन के इकबाल के अध्यक्षीय भाषण में, यानी ऑप्शन ए। मुस्लिमों के लिए पृथक देश की प्रथम बार एक निश्चित अभिव्यक्ति 1930 के मुस्लिम लीग के इलाहाबाद अधिवेशन के इकबाल के अध्यक्षीय भाषण में हुई थी।
याद रखिएगा, जबकि कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय के एक छात्र चौधरी रहमत अली ने 1933 में पाकिस्तान शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग now or never are we to live or perish for ever नाम से वितरित अपने पैम्पलेट में किया था। ब्रिटिश भारत की पांच उत्तरी राजनीतिक इकाइयों के नामों के अंग्रेजी, अंग्रेजी प्रथमाक्षरों को मिलाकर यह नाम बनाया गया था। ये इकाइयां थी Punjab, North West Frontier Province, Kashmir, Sindh और बलूचिस्तान। 22 से 24 मार्च 1940, 22 से 24 मार्च 1940 के बीच लाहौर में हुए मुस्लिम लीग के अधिवेशन में एक स्वतंत्र और संप्रभु राज्य के रूप में औपचारिक रूप से पाकिस्तान की मांग की गई थी। नाउ आर नेवर पैम्पलेट किसने लिखा? प्रश्न संख्या 9, नाउ आर नेवर पैम्पलेट किसने लिखा? इसका सही जवाब हो जाएगा रहमत अली। सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न संख्या 10, मुस्लिम लीग के द्वारा पाकिस्तान की स्थापना की मांग करने वाला प्रस्ताव पारित किया गया किस वर्ष? मुस्लिम लीग के द्वारा पाकिस्तान की स्थापना की मांग करने वाला प्रस्ताव पारित किया गया, याद रखिएगा 1940 में। बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। 23 मार्च 1940 को मुस्लिम लीग के लाहौर अधिवेशन में प्रसिद्ध पाकिस्तान प्रस्ताव पारित किया गया, जिसका आधार यह था कि ऐसा कोई संविधान मुसलमानों को स्वीकार नहीं होगा जिसमें भारत के पूर्व और पश्चिम के मुस्लिम बहुल क्षेत्रों को एक स्वतंत्र और सार्वभौम राज्य के रूप में स्वीकार न किया गया हो। 11 नंबर है, मुस्लिम लीग के द्वारा पाकिस्तान का प्रस्ताव पारित किया गया था कब? मुस्लिम लीग के द्वारा पाकिस्तान का प्रस्ताव कब पारित किया गया था? तो मार्च 1940 में। 12 नंबर है, वर्ष 1940 में मुस्लिम लीग के अधिवेशन में पाकिस्तान के सृजन का प्रस्ताव किसने रखा था? 1940 में मुस्लिम लीग के अधिवेशन में पाकिस्तान के निर्माण का प्रस्ताव किसने रखा था? तो याद रखिएगा खलीकुज्मा, खलीकुज्मा इसका सही जवाब हो जाएगा। 23 मार्च 1940 को मुस्लिम लीग के वार्षिक अधिवेशन में प्रसिद्ध लाहौर प्रस्ताव पास किया गया, पाकिस्तान प्रस्ताव, जिसके तहत भारत का विभाजन कर एक पृथक मुस्लिम राष्ट्र पाकिस्तान की मांग की गई। इस प्रस्ताव को फजलुल हक ने प्रस्तुत किया और खलीकुज्मा ने इसका अनुमोदन किया। इसकी रूपरेखा तैयार करने में सर सिकंदर हयात खां, फजलुल हक और खलीकुज्मा की विशेष भूमिका थी। 13 नंबर है, पाकिस्तान प्रस्ताव की रूपरेखा किसने तैयार की थी? पाकिस्तान प्रस्ताव की रूपरेखा किसने तैयार की?
बी ऑप्शन, सिकंदर हयात खां। प्रश्नानुसार सर्वाधिक उपयुक्त विकल्प सिकंदर हयात खां है, याद रखिएगा। चौदह नंबर, मुस्लिम लीग का वार्षिक अधिवेशन जिसमें जिन्ना के दो राष्ट्र के सिद्धांत को मान्यता दी गई थी हुआ था। मुस्लिम लीग का वार्षिक अधिवेशन जिसमें जिन्ना के दो राष्ट्र के सिद्धांत की मान्यता दी गई थी, ये कहां पर हुआ था? तो लाहौर में, याद रखिएगा ऑप्शन ए। मार्च 1940 में लाहौर में आयोजित मुस्लिम लीग के वार्षिक अधिवेशन में जिन्ना के द्विराष्ट्र सिद्धांत को मान्यता दी गई। इससे संबंधित प्रस्ताव का प्रारूप सिकंदर हयात खां ने तैयार किया था और उसे फजलुल हक ने 23 मार्च 1940 को प्रस्तुत किया था। 15 नंबर है, मुस्लिम लीग ने भारत के विभाजन की मांग का प्रस्ताव अपने किस अधिवेशन में किया था? मुस्लिम लीग ने भारत के विभाजन की मांग का प्रस्ताव अपने किस अधिवेशन में किया था? तो लाहौर अधिवेशन, याद रखिएगा ऑप्शन ए। 16 नंबर है, वह कौन तिथि थी, वह कौन सा डेट था जब मुस्लिम लीग ने पाकिस्तान दिवस मनाया था? पाकिस्तान दिवस कब मनाया गया था, किस डेट को, किस तारीख को? तो पाकिस्तान दिवस 23 मार्च 1943 को मनाया गया, याद रखिएगा। 22 से 24 मार्च 1940 को मुस्लिम लीग का अधिवेशन लाहौर में हुआ था। इसकी अध्यक्षता मोहम्मद अली जिन्ना ने की। 23 मार्च 1940 को इस अधिवेशन में भारत से अलग एक मुस्लिम राष्ट्र पाकिस्तान की मांग करते हुए यह प्रस्ताव पारित किया गया। इस तिथि की स्मृति में 23 मार्च 1943 को मुस्लिम लीग के द्वारा पाकिस्तान दिवस मनाया गया। 17 नंबर है, मुस्लिम लीग के लाहौर अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? मुस्लिम लीग के लाहौर अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? तो याद रखिएगा मोहम्मद अली जिन्ना, यानी सी ऑप्शन। इसी के साथ आज का जो सेशन है समाप्त करते हैं। नेक्स्ट सेशन में व्यक्तिगत सत्याग्रह 1940 के बारे में DISCUSS करेंगे। आप अपना प्रतिक्रिया देते रहें, आपके प्रतिक्रियाओं का हमें बेसब्री से इंतजार रहता है। और जिन लोगों ने Telegram channel, Telegram quiz group, Facebook page, Instagram को ज्वाइन नहीं किया, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक है, आप लोग ज्वाइन कीजिए और प्लीज सपोर्ट कीजिए। Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में।